दोस्तों नमस्कार। क्या हुआ कि मैं घर से बाहर निकला, सड़क पर एक माता जी बैठी थी। मैं माता जी के पास गया और पूछा कि माता जी कुछ खाने पीने को चाहिए आपको, क्या कैसे क्या चाहिए? माता जी ने कहा नहीं, भगवान का दिया सब कुछ है मेरे पास में। मैंने कहा माता जी पुत्र कहाँ हैं आपके? बोली सब पुत्र पढ़े लिखे एजुकेटेड हैं। हमने कहा क्या करते हैं? बोली तीन लड़के थे, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई विदेश में है। मैंने कहा माता जी आप कहाँ रहती हो? उन्होंने कहा मैं धर्मशाला में रहती हूँ। हमने कहा ये क्यों माँ? कह रही हैं जब मैं बताती हूँ किसी को कि मेरे तीन लड़के थे और तीनों लड़के इस, इस पोस्ट पर हैं तो मुझे फख्र होता है। हमने कहा ये तो अच्छी बात है। उन्होंने कहा लेकिन जब मेरी लड़कों से कोई पूछता होगा कि आपकी माँ कहाँ है, उनको ये भी बताते फख्र होना चाहिए कि उनकी माँ धर्मशाला में है। लेकिन क्या वो बता पाएंगे? नहीं। आइए इस बीच में बातों बात में माता जी से जब बात, बात आगे बढ़ी, उन्होंने कही मैं एक पुत्र गोद लेना चाहती हूँ। हमने कहा क्या पुत्र, कौन सा पुत्र? उन्होंने कहा मैंने एक लड्डू गोपाल पाल रखे हैं और उस लड्डू गोपाल को मैं मानती हूँ कि मेरा बेटा है और उसके प्रति मैं स्नेह हमेशा ऐसे जगाती हूँ, ऐसे जनाती हूँ कि वो मेरा बेटा ही है। मैं उसे सुबह से लेकर शाम तक नहलाना धुलाना खिलाना पिलाना और हमेशा मुझे मातृत्व की अनुभूति होती है कि मेरा बेटा छोटा सा नंदलाला गोपाला जो भी ये मेरे पास रहता है। आइए कुछ लाइनें पिरोता हूं, सुनिएगा। पुत्र मोह में खूब, पुत्र मोह में खूब जली, मेरे तन मन में आग लगी, तुम बन जाओ मेरे लाल, हे लड्डू गोपाल। वन वन फिरती मारी मारी, ये तन तुम पे मैंने वारी, आ जाओ बन कृष्ण मुरारी, तुम बन जाओ मेरे लाल, हे लड्डू गोपाल। कब से मैं तेरा आस तकूं, मिलना चाहूं मिल न सकूं, मेरी अंखियां हो गई लाल, हे लड्डू गोपाल। सुबह नहलाऊं मैं पाल न झुलाऊं, तुम हो पालनहार, सुबह शाम मैं भोग लगाऊं, घंटी बजा के तुम्हें बुलाऊं, आ जाओ गोपाल बनकर मेरे लाल, हे लड्डू गोपाल। खाकर तुम हो गए। इसके बाद में वो बूढ़ी माता कहती हैं, जब वो नहीं सुनते हैं, कहती हैं इतना खिला दिया है तुम्हें कि खाकर तुम हो गए क्या लाल लाल। और उसके बाद में धरती गगन सब ताना मारे, धरती गगन सब ताना मारे, मोर रहे कलेजा साल, अंतिम सांस बची तुम पर है, तोड़ो नहीं मेरी आस, विश्वास बढ़ाओ,धरा पर आओ, मेरी अखियां हो गई लाल, आ जाओ मेरे लाल, हे लड्डू गोपाल। जब कहीं से आसरा नहीं मिला, भाई पर परमात्मा सर्वत्र है, सब कुछ है। उसके बाद में माँ ने कहा कि मैं एक छोटा बच्चा पालना चाहता हूं और इस बच्चे को इस बार मैं कुछ नहीं, भगवान को ही बच्चे के रूप में मानना चाहती हूं।
वीडियो बना रहे।
क्योंकि क्या है, मैंने कहा है, किसी ने नहीं कहा है, अभी तक मैं कहता था कि किसी ने कहा है, लेकिन अब मैं कहता हूं मैंने कहा है कि कर्म में रम रहे, नरम में रम रहे, ऐसे मेरे राम हैं जो गरम में भी रम रहे, शर्म में भी रम रहे, बेशर्म में भी रम रहे, ऐसे मेरे कृपा निधान हैं जो परम में भी रम रहे, रम में भी रम रहे, भरम में भी रम रहे, ऐसे मेरे करुणा निधान हैं जो धर्म में भी रम रहे। क्योंकि बाबा जी ने लिखा है, प्रभु व्यापक सर्वत्र समाना और प्रेम ते प्रगट हो ही जाना। बस केवल आपको आस और विश्वास की जरूरत है। एक बार आप विश्वास पैदा करके देखिए, आपकी सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी। ये मेरा छोटा बेटा ये आ गया भाई आप लोगों के बीच में। चलो आप हेलो हाय करिए बेटा, कुछ सुना दीजिए इन लोगों को।